यहाँ पर देखो ascending triangle pattern बना हुआ है और साथ में ही एक indecision candle बना है अगर next candle इसके उपर close देगा तो हम कॉल की direction के लिए trade लेंगे और यहाँ पर देखो candle ने close कर दिया उपर की तरब अब हमारी यहाँ पर entry हो जानी चाहिए 1-2 risk reward के साथ पर यहाँ पर हमें एक retest opportunity मिला यहाँ पर भी entry कर सकते चोटे stop loss के साथ without retest entry पर आपका stop loss बड़ा होता है जिबकि retest पर आपका stop loss छोटा होता है